Hello hello hello, very very warm welcome, very very warm welcome to the session. कैसे हैं भाई सब लोग, कैसे चल रही है आप लोगों की पढ़ाई? तो आई होप सब लोग मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे और इस सीरीज का पूरा पूरा आनंद उठा रहे होंगे। ये सीरीज आपके लिए स्टार्ट की गई है, हाँ भाई बिल्कुल आपके लिए ही स्टार्ट की गई है, जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं हर चैप्टर के एनसीईआरटी के कौन कौन से क्वेश्चन हमें करने हैं। तो भाई जो न्यूमेरिकल में कमजोर है, वीक है, उनके लिए स्पेशली सीरीज बनाई गई है। कौन कौन से क्वेश्चन हमें एनसीईआरटी के सॉल्व करने हैं जो एनसीईआरटी में दिए हुए हैं, वो हम डिस्कस करेंगे। सॉल्व क्वेश्चन में कौन से हमें करने हैं और एक्सरसाइज में कौन से क्वेश्चन हमें करने हैं। हम ये भी देखेंगे क्या वो क्वेश्चन प्रीवियस board में आए हैं, अगर आए हैं, बार बार आ रहे हैं तो इंपॉर्टेंट ज्यादा होंगे हमारे लिए, वो हमें देखना है। उसके अलावा एक और महत्वपूर्ण चीज हम देखेंगे, वो हम ये देखेंगे कि कौन सी ऐसी चीजें हैं, न्यूमेरिकल हैं, जो एनसीईआरटी में नहीं दिए हुए हैं लेकिन board में आ रहे हैं, तो आपको करने हैं, तो एनसीईआरटी से बाहर जाके आपको करना पड़ेगा। तो यार ये वीडियो जरूर शेयर कीजिएगा सब लोगों के पास, स्पेशली उन लोगों के साथ जिनको जो एनसीईआरटी फॉलो कर रहे हैं। आ, हो सकता है कोई गवर्नमेंट स्कूल का बच्चा हो, उस पर और किताबें ना हो, या कोई वीक कमजोर मतलब कमजोर मतलब इन द सेंस इकोनॉमिकली कमजोर हो और उस पर किताबें कम हो, तो उसको यार जरूर शेयर कीजिएगा ताकि वो पूरा फायदा एनसीईआरटी का उठा पाए और अपने board में वो भी मार्क्स सिक्योर कर पाए। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। आज हम लोग पहुंच गए हैं चैप्टर नंबर दो पे। चैप्टर नंबर दो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। चैप्टर नंबर दो हमारे सामने है इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एंड Capacitance. तो पहले हम देखते हैं सॉल्ड एग्जांपल कौन कौन से यहाँ पे हैं और कौन कौन से हमें करने की आवश्यकता जरूरत है। तो पहला सॉल्ड एग्जांपल 2.1 यहाँ पे सिंपल क्वेश्चन है, calculate the potential at point P due to the charge. तो चार्ज की वजह से यहाँ पे पोटेंशियल कितना होगा ये हमें निकालना है, और इन्फिनिटी से अगर हम इसको लेके आएंगे तो कितना वर्क डन करना पड़ेगा, ये क्वेश्चन हमें कर लेना है। ठीक क्वेश्चन है, मतलब बेसिक क्वेश्चन ही है, तो इतना तो आपको बेसिक करना ही पड़ेगा, करना भी चाहिए, तो ये हमें करना है, ठीक है। अच्छा, हमने यहाँ पर रिसर्च भी की है कि क्वेश्चन कभी अगर board में आया तो मैं भी आपको बताता हुआ चलूँ कि board में अगर क्वेश्चन ये आया है तो हम डिस्कस करते हुए चलेंगे। मतलब पिछले दस बारह साल का हमने एनालिसिस किया है, तो वहां पे अगर ये क्वेश्चन ऐसा कुछ दिखेगा तो वो भी हम बताते हुए चलेंगे, ठीक है। अब आते हैं हम लोग एग्जाम्पल 2.2 पे आते हैं। 2.2 में दो चार्ज दिए हुए हैं बीच में और ये पूछा है पोटेंशियल जीरो कहां पे होगा। तो ये क्वेश्चन आ चुका है, सिमिलर क्वेश्चन 2014 कंपार्टमेंट में आ चुका है, तो ये क्वेश्चन आपको करना है, ठीक क्वेश्चन है, कर सकते हो आप। देखो क्वेश्चन आप, आपको लगभग सारे करने हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ एनसीईआरटी जैसे ये चैप्टर है, जैसे एक दो क्वेश्चन ही ऐसे हैं जो मतलब आने की संभावना कम है, नहीं तो लगभग सारे क्वेश्चन यहाँ पे करने वाले हैं इस चैप्टर में से। बस ये सीरीज उनके लिए है कि यार थोड़ा सा आपको ना, मतलब जो एनसीईआरटी में घुसने से डरते हैं, करें ना करें क्वेश्चन करें, उनको थोड़ा सा एक ब्रेकिंग द आइस बोलते हैं इंग्लिश में, वो मिल जाता है, एक रास्ता मिल जाता है कि ब्रेक थ्रू मिल जाता है कि वो जो है इसमें एंटर कर पाए एनसीईआरटी में और समझ पाए कि क्वेश्चन में एक्चुअली क्या क्या है, हमें कौन से क्वेश्चन करने हैं, कैसे हमें पूरे चैप्टर को या क्वेश्चन को किस फॉर्म में देखना है। तो उनके लिए सीरीज है स्पेशली, तो वो लोग जो है बिल्कुल जो है इसको ध्यान से करें। और जो बताया जा रहा है उसको फॉलो करें। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने कि यहाँ पे एक प्लस चार्ज है, माइनस चार्ज है, इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर निकल रहा है इसमें, तो पोटेंशियल का साइन क्या होगा, प्लस माइनस कहाँ पे होगा, वीपी माइनस वीक्यू का साइन क्या होगा, ये सब यहाँ पे पूछा गया। तो फंडामेंटल क्वेश्चन है। पोटेंशियल माइनस प्लस कब होता है, प्लस चार्ज से दूर जाते हैं तो पोटेंशियल घटता है या बढ़ता है, क्या होगा, तो यहाँ पे घटेगा जैसे पोटेंशियल प्लस से दूर जाएंगे तो, तो वो हमें यहाँ पे समझना है। कई बच्चों को तो यार बीपी माइनस वीक्यू मैंने देखा है जो स्पेशली कंपटीशन की तैयारी भी कर रहे होते हैं वो भाई रट्टा मार रहे होते हैं, बस उन्हें भी मैंने आइडिया नहीं होता कॉन्सेप्चुअली कि ये प्लस ही क्यों आता है या माइनस क्यों आता है। तो वो चीज यहाँ पे क्वेश्चन बिल्कुल आपको क्लियर कर दे रहा है, तो आपके कंसेप्ट यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। और ये जो क्वेश्चन है 2.3 ये आ भी चुका है, 2016 में दिखा रहा है, दिल्ली में और फॉरेन दोनों में 2016 में आ चुका है क्वेश्चन। इसका एक पार्ट आया था, I think ये वाला पार्ट या ये वाला पार्ट कोई आया था इनमें से, तो वो हमें कर लेना है क्वेश्चन को, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हमें कर लेना है, और भाई ठीक हो जा, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन हमें कर लेना है, राइट। अब आते हैं 2.4 की ओर। 2.4 कौन सा क्वेश्चन है, तो 2.4 में हम देखेंगे यहाँ पे, तो ये लिखा हुआ है कि चार चार्ज रखे हुए हैं यहाँ पे और इनके द्वारा आपको बताना है कि इनको असेंबल करने में कितना वर्क लगेगा। कह रहा है कि चार रखे हुए हैं यहाँ पे, इनको पुट टुगेदर मतलब असेंबल करने में कितना वर्क लगेगा, या उल्टा भी पूछ सकता है कि तोड़ने में कितना वर्क लगेगा। तो बराबर होता है, मतलब जीरो से आप यहाँ पे लेके आओगे पोटेंशियल से तो वर्क डन करना पड़ेगा, एक में प्लस एक में माइनस आएगा, लेकिन बराबर आएंगे। तो कितना वर्क डन हमें करना पड़ेगा। तो आपको पता है पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला बेसिकली ये क्वेश्चन है K Q one Q two by R. तो हम यहाँ पे एक charge pair wise pair charge लेने, पहले ये वाला पेयर, ये वाला पेयर, ये वाला पेयर, ये वाला पेयर, फिर एक पेयर ये बनेगा, एक ये छह पेयर बनेंगे यहाँ पे। तो छह पेयर का हमें एनर्जी निकालना है, वही हमारा वर्क डन के बराबर हो जाएगा। यहाँ पे निकाला भी होगा इन्होंने, तो चार पेयर तो सेम है लगभग, तो चार की एनर्जी लगभग सिमिलर आएगी। ये प्लस माइनस क्यू है, प्लस माइनस क्यू है, प्लस माइनस क्यू है, प्लस माइनस क्यू है, डिस्टेंस भी बराबर है। बाकी दो पेयर अलग होंगे, तो चार की एक बार एनर्जी निकाल के चार से मल्टीप्लाई कर देंगे और दो की निकाल के दो, इसकी निकाल के मतलब दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो वहां से हम कर सकते हैं इसे। तो ये क्वेश्चन हमें करना है भाई साहब। उसके बाद बोला है चार्ज क्यू नॉट को अगर हम सेंटर पे लेके आएंगे वर्क डन कितना होगा, ये भी जो है पोटेंशियल इनटू चार्ज करना पड़ेगा, ये भी हम कर सकते हैं। तो ये हमें करना है। और ऐसा क्वेश्चन जो है 2018 में सिमिलर क्वेश्चन board में आ चुका है 2018 में। उसके अलावा जो है इस क्वेश्चन को ट्रायंगल की फॉर्म में सीबीएसई ने यूजुअली पूछा है कि अगर तीन चार्ज होंगे तो क्या होगा, क्योंकि इसमें क्या होता है छह पेयर बनते हैं, थोड़ा लेंदी हो जाता है। तीन पेयर में इसमें क्या होगा, तीन ही पेयर बनेंगे, एक दो तीन पेयर, थोड़ा इजी हो जाएगा। तो सीबीएसई इस फॉर्म में पूछती है। 2018 और 2020 दो बार ये क्वेश्चन जो है सीबीएसई पूछ चुकी है। तो ये क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस ढंग से करके जाना है भाई साहब, ये इंपॉर्टेंट में आप काउंट कर सकते हो, ये इंपॉर्टेंट है मान लें कि इस टाइप के क्वेश्चन हमें प्रैक्टिस बिल्कुल करके जाने हैं, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं 2.5 क्या है। 2.5 जो क्वेश्चन है, 2.5 क्वेश्चन हमारे सामने क्या है, 2.5 हम देख लेते हैं एक बार को। 2.5 क्वेश्चन है कि दो चार्ज हमारे रखे हुए हैं, इनकी पोजीशन दी हुई है, इनको दूर करने में एक तो इसमें पूछा है कि पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी, simple K Q one Q two by R वाला फॉर्मूला है, और वर्क डन कितना होगा इनको दूर करने में, तो अपोजिट वर्क डन करना पड़ेगा। अगर आपकी एनर्जी जैसे यहाँ पे माइनस पॉइंट सेवन आई है तो वर्क डन कितना करना पड़ेगा, उसका अपोजिट हमें वर्क डन करना पड़ेगा। तो ये भी हम लोग कर सकते हैं, ओके क्वेश्चन है, मतलब ठीक ठाक क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है, ये हम कर सकते हैं, राइट।
चलिए 2.6 पे आते हैं अब। 2.6 जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है कि एक मॉलिक्यूल है सबस्टेंस के और एक इंडिविजुअल मॉलिक्यूल का डाइपोल मोमेंट आपको दिया हुआ है। अगर आप इसमें फील्ड लगाएंगे इलेक्ट्रिक फील्ड, तो इनकी डायरेक्शन जो है अगर हम चेंज कर देंगे इलेक्ट्रिक फील्ड की तो कितनी एनर्जी वगैरह चेंज होगी, हमें निकालना है। तो बेसिकली ये जो है पोटेंशियल एनर्जी से रिलेटेड है, डाइपोल की जो पोटेंशियल एनर्जी होती है उससे रिलेटेड है। लेकिन यहाँ पे क्या है, मोल कंसेप्ट का यूज हो रहा है। मोल कंसेप्ट जो होता है वो इलेवंथ का कंसेप्ट है, और तुम लोगों के भाई इलेवंथ में तो बाजे बजे रहते हैं, तो सीबीएसई भी जो है ट्राई करती है कि ऐसी चीजें ना लाए जो बच्चे को थोड़ा प्रॉब्लम हो, तो इसको सीबीएसई अवॉइड करती है ऐसे क्वेश्चन को कि अगर मोल कंसेप्ट वहां पे यूज हो जाए इन द physics के क्वेश्चन में, तो इसको आप एक बार को छोड़ सकते हैं और इसको आप एक बार अवॉइड कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैं उनको बोल रहा हूं अवॉइड करने को जिनका, जिनके अंदर बिल्कुल बाजे बजे हुए हैं ना, जो कह रहे हैं कि सर बस पास होने वाला बता दो कुछ। अगर आप ठीक ठाक चल रहे हो, एवरेज हो, तो सारे क्वेश्चन हमें करने ही करने हैं, अदरवाइज आप इसे छोड़ सकते हो, ठीक है। तो 2.6 हमारा हो गया। अब आते हैं 2.7 पे। 2.7 जो क्वेश्चन है वो आई थिंक, हाँ अभी कैपेसिटर शुरू नहीं हुआ है, हाँ नॉर्मल क्वेश्चन है ये। ये जो है बेसिक फंडामेंटल कंसेप्चुअल क्वेश्चन है कि अगर हम कॉम को हेयर करते हैं तो वो अट्रैक्ट क्यों करता है पेपर को, अगर हम पेपर के पास ले आते हैं, या फिर जो आपके एरोप्लेन के टायर होते हैं उनको कंडक्टिंग क्यों बनाते हैं, या जो आपके व्हीकल होते हैं जिनमें हम पेट्रोल डीजल वगैरह ले जाते हैं उनमें हम कंडक्टिंग चेन क्यों लटका के रखते हैं जमीन को टच कराते हुए। तो ये सब बात यहाँ पे लिखी हुई है। बर्ड जो है जब उसके ऊपर बैठते हैं वायर के ऊपर तो उनको करंट क्यों नहीं लगता, ये सब बात यहाँ पे लिखी है कॉन्सेप्चुअल। तो ये कॉन्सेप्चुअल है, हालांकि सीबीएसई वगैरह ने नहीं पूछा, लेकिन कॉन्सेप्ट तो आपको क्लियर करनी है, तो ये क्वेश्चन आप पढ़ सकते हो, ठीक है। थोड़ा सा आनंद भी आएगा पेपर के दौरान अगर पढ़ोगे, थोड़ा सा दिमाग फ्रेश करने में हेल्प करेगा, तो भाई पढ़ सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे जो है आगे चलते हैं, आगे जो है हम लोग आएंगे अब 2.8 आएगा, तो काफी देर बाद आएगा भाई ये। ये यहाँ पे 2.8 क्वेश्चन आया। 2.8 जो क्वेश्चन है वो बोल रहा है कि एक डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है एक स्लैब का जिसको हमने पैरेलल प्लेट कैपेसिटर में डाला, तो Capacitance कितना चेंज हो जाएगा ये हमें निकालना है। ये इंपॉर्टेंट है कि अगर हम पैरेलल प्लेट कैपेसिटर में डायइलेक्ट्रिक डालेंगे तो उसका Capacitance कितना चेंज होगा, ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे पूरा ये जो किया गया है काफी इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट ये जो क्वेश्चन है आई थिंक आया भी होगा, बिल्कुल हाँ आया हुआ है 2013 कंपार्टमेंट में और 2014 में, दो बार ये क्वेश्चन आ चुका है और अभी भी सिमिलर क्वेश्चन इसमें आ रहे हैं, अभी भी सिमिलर क्वेश्चन आ रहे हैं, मैं आपको आगे दिखाऊंगा। तो सिमिलर क्वेश्चन अभी भी आ रहे हैं, तो इंपॉर्टेंट है, इसको आप जरूर जो है करके जाइएगा, तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे मूव करते हैं। दो हज़ार, अ, टू पॉइंट एट क्या टू पॉइंट नाइन है। टू पॉइंट नाइन में जो है तीन कैपेसिटर हैं, यहाँ पे Capacitance तीनों बराबर हैं, इनको सीरीज में लगाया गया है, चौथा को पैरेलल में लगाया गया है। इनके चार्ज वगैरह के बारे में डिस्कस किया गया कि इनमें चार्ज कितना होगा on the capacitor, equivalent capacitance कितना होगा। तो सिंपल फॉर्म है, सीबीएसई इसके कॉम्प्लेक्स फॉर्म पूछ रही है, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स क्या पूछ रही है बताऊंगा आपको, लेकिन ये तो आपको करना ही करना है क्योंकि इससे आपके बेसिक फंडामेंटल क्लियर होंगे, तो ये तो हमें करना ही करना है, ठीक है। तो ये हमें करना है। अब आते हैं 2.10, जो इसका लास्ट सॉल्व एग्जांपल है 2.10।
2.10 में लिखा है कि कैपेसिटर है उसको चार्ज किया गया बैटरी के द्वारा, और फिर जब चार्ज वो हो गया तो उसे एक अनचार्ज कैपेसिटर के साथ कनेक्ट किया गया। कनेक्ट जब हम करेंगे तो एनर्जी का लॉस होता है एक्चुअली इसमें। तो कितना लॉस होगा, कितना लॉस होगा ये जो है यहाँ पे पूछा गया कितना लॉस होगा, तो वो यहाँ पे कैलकुलेट किया गया, क्यों होगा वो भी पूछा गया है, लेकिन कितना होगा वो इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, कितना लॉस होगा, तो पूरा कैलकुलेशन है यहाँ पे इंपॉर्टेंट है काफी। और ये क्वेश्चन 2014 2015 में आ चुका है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, ये हमें करना है, इसका डेरिवेशन वगैरह बिल्कुल हमें करके रखना है। ये न्यूमेरिकल फॉर्म में भी आ सकता है और डेरिवेशन की फॉर्म में भी आ सकता है, दोनों में तैयार रखना है, ठीक है। तो ये हमारा डन है। तो यहाँ तक हमारे सॉल्व एग्जाम्पल खत्म हुए। अब हम बात करेंगे एक्सरसाइज के जो क्वेश्चन है वो हमें कौन कौन से करके जाने हैं। तो एक्सरसाइज की हम लोग बात करेंगे और एक फिर इंपॉर्टेंट बात उसके बाद हम लोग करेंगे कि भाई एनसीईआरटी में क्या नहीं है जो हमें करके आना है। आप बोलोगे सर जान लोगे बच्चे की, पहले एनसीईआरटी तो कर लें, तो भाई करना तो पड़ेगा ही, पेपर है तो करना तो पड़ेगा ही, है ना। तो कोई नहीं, देखते हैं। 2.1 जो क्वेश्चन है, तो 2.1 में दो चार्ज रखे हुए हैं, 16 सेंटीमीटर अपार्ट है, लाइन ज्वाइनिंग, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कितना होगा इनमें, किस पॉइंट पे पोटेंशियल ये होगा। तो ऐसे सिमिलर क्वेश्चन आते रहते हैं, ये भी आ चुका है 2014 में, तो आप इस क्वेश्चन को भी ट्राई कर सकते हो, करना चाहिए आपको। अगला क्वेश्चन है, रेगुलर हेक्सागन है 10 सेंटीमीटर का, इनमें चार्ज रखा हुआ है इनके सारी साइड पे, मतलब ये बेंजीन रिंग है, बेंजीन रिंग है ना, बच्चे बोलते हैं सर बेंजीन रिंग नहीं है, नॉर्मल हेक्सेन है, जो भी मान लो। तो यहाँ पे भाई ये चार्ज रखे हुए हैं यहाँ पे, और जब चार्ज यहाँ पे रखे हुए हैं तो यहाँ पे सेंटर में पोटेंशियल कितना होगा ये पूछा गया है। अब सेंटर में पोटेंशियल निकालने का फॉर्मूला जो होता है, एक चार्ज का होता है के क्यू बाय आर, तो आपको क्यू तो पता है, तो आर चाहिए आपको डिस्टेंस। अब डिस्टेंस जो होता है हेक्सागन में रेगुलर में, ये जो डिस्टेंस होता है इसका डबल होता है, माने ये जो डिस्टेंस है इसका डबल है। तो अगर आप इतना निकालोगे तो ये मतलब इसका आधा हुआ पूरे का, पूरे का आधा मतलब इसके बराबर हुआ, तो ये साइड के बराबर ही होता है। अगर ये साइड ए है तो ये डिस्टेंस भी ए के बराबर होता है। तो इसको ऐसे निकाल सकते हो, याद रख सकते हो, या फिर एंगल वगैरह ड्रॉ करके मतलब पाइथागोरस थ्योरम वगैरह लगा के भी निकाल सकते हो। लेकिन ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, सीबीएसई इतने पे नहीं जाती है, तो इतना कॉम्प्लेक्स पे यूजुअली नहीं जाएगी, तो इसको आप जो कमजोर बच्चे हैं वो अवॉइड कर सकते हैं, अदरवाइज बाकी बच्चे कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, दो चार्ज यहाँ पे रखे हुए हैं, ए और बी पे छह सेंटीमीटर दूर हैं, तो बताओ इसमें कि इक्विपोटेंशियल सरफेस कहाँ बनेगा, कैसे बनेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, काफी पूछ रहा है आजकल। इक्विपोटेंशियल सरफेस कैसा दिखेगा आपको, ठीक है, तो ये कैसा बनेगा और इलेक्ट्रिक फील्ड कैसा होगा at every point on this surface, electric field कहाँ पे होगा। तो ये सिमिलर क्वेश्चन आया है, पांच सेंटीमीटर वहां पे वैल्यू थी, आई थिंक पांच सेंटीमीटर थी, कब आया ये, दो हजार तेरह में, तो वहां पे शायद आई थिंक पांच सेंटीमीटर वैल्यू थी, 2013 कंपार्टमेंट में ये क्वेश्चन आ चुका है, तो ये आपको बिल्कुल करना है, स्पेशली जो पोटेंशियल वाले हैं, बाकी भी जो एनसीईआरटी में दिए हुए ना सारे इक्विपोटेंशियल सरफेस सारे याद करके जाना है, ठीक है।
2.4 पे आते हैं। 2.4 क्वेश्चन है हमारे पास, spherical conductor of radius this charge this, तो डिस्ट्रीब्यूशन इन, तो ये बोल रहा है कि एक कंडक्टर है उसमें चार्ज हमने दिया अगर, तो बताओ इसके बाहर फील्ड कितना होगा, अंदर कितना होगा, सरफेस पे कितना होगा, तो ये सब हमें निकालना है। जस्ट आउटसाइड कितना होगा, 18 सेंटीमीटर पे कितना होगा। तो यार इसका कंसेप्ट होता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो होता है ना इसके अंदर कंडक्टिंग स्फीयर, चाहे सॉलिड हो चाहे हॉलो, तो सारा चार्ज पहले तो अगर ये कंडक्टिंग है तो सारा चार्ज सरफेस पे आ जाता है, पहली बात तो ये है। तो अंदर हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो जाता है। बाहर जब इलेक्ट्रिक फील्ड निकालते हैं तो सारे चार्ज को हम सेंटर पे मान लेते हैं और बाहर हम फील्ड निकालने के लिए K Q by R square लगा देते हैं। तो अगर यहाँ पे निकालेंगे तो K Q by R square की जगह कैपिटल आर आ जाएगा, मतलब रेडियस आ जाएगी इसकी, और अगर यहाँ पे निकालेंगे तो ये वाला आर आ जाएगा, उससे हम लोग निकालते हैं। तो ये कंसेप्ट है, ये हालांकि जो है गॉस लॉ से भी रिलेटेड है काफी हद तक, तो ये क्वेश्चन है, तो ये भी आपको करना है। हालांकि इस पे कम जाती है सीबीएसई, लेकिन ये आप ट्राई कर सकते हो। सिंपल क्वेश्चन है, K Q by R square मैं आपको बता ही दिया, अंदर तो जीरो होगा, बाहर जो है K Q by R square से निकल जाएगा, ठीक है। तो वो हम लोग आ, कर सकते हैं इस क्वेश्चन को। अब आते हैं 2.5 पे, ठीक है, तो 2.5 पे आ जाते हैं, सॉरी 2.5 नहीं 5 क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो ये क्वेश्चन कभी board में थर्ड, थर्ड नहीं फोर्थ, ओके फोर्थ भी नहीं आया है। फिफ्थ जो क्वेश्चन है, फिफ्थ जो है पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है, इसका Capacitance आपको दिया हुआ है, what is the Capacitance. अगर हम डिस्टेंस को चेंज करेंगे, आधा कर देंगे और डाइलेक्ट्रिक भर देंगे तो क्या होगा। तो बेसिक क्वेश्चन है, है ना। Capacitance आपका क्या होता है, epsilon naught A by D, तो के टाइम्स लगा लो यहाँ पे epsilon naught A by D, तो डी को आधा कर देंगे, यहाँ पे सिक्स कर देंगे ऐसे तो कितना होगा, तो हमें निकालना है, केवल केवल हमें वो निकालना है। तो सिंपल क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन ऑलरेडी सिमिलर क्वेश्चन आ चुका है 2000, अभी आया है 19 में, तो ये भाई कर लेना, ठीक है, करके जाना ये। अगला क्वेश्चन है, तीन कैपेसिटर है, नाइन पिको फेराड के सीरीज में कनेक्टेड है, जैसे पहले था वो एक क्वेश्चन ऊपर सॉल्व में, तो Capacitance कितना होगा, पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, ये आपको करना है। इनफैक्ट इससे टफ क्वेश्चन हमें करने हैं और ये 2017 में आ चुका है, दिल्ली में भी आ चुका है 2017 में, ठीक है, तो ये हमें करना है। फिर लिखा है तीन कैपेसिटर हैं और उनका Capacitance इतना, अब अब देखो अलग अलग Capacitance है यहाँ पे, टोटल Capacitance कितना होगा ये पूछा गया है और चार्ज कितना होगा उनमें ये पूछा गया, ये भी हमें करना है। काफी क्वेश्चन अब आ रहे हैं इसके, तो ये हमें करना है। फिर हम आते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। एट क्या है हमारा, एट है कि पैरेलल प्लेट कैपेसिटर पर डिस्टेंस दिया हुआ है प्लेट के बीच का, और बोला है कि अगर हम इसमें हंड्रेड वोल्ट की सप्लाई कर देंगे तो इसमें जो है एरिया दिया हुआ है, डिस्टेंस वगैरह दिया हुआ है, तो इसमें चार्ज कितना होगा। सिंपल क्वेश्चन है, क्यू निकालना है, Q equal to C V होता है, तो सी कितना होगा, epsilon naught A by D, V हमें दिया हुआ है, तो सिंपलर क्वेश्चन ये कर सकते हो, ठीक है। ये क्वेश्चन भी हमें बिल्कुल करना ही करना है, राइट। अब आते हैं 2.9, what will happen to the capacitor, इसी कैपेसिटर को क्या हो जाएगा अगर हम इसमें माइका सीट डाल दें, तो ये करना है आपको, पहले माइका सीट वाला क्वेश्चन आया था, तो ये हमें करना है क्वेश्चन, माइका सीट वाला क्वेश्चन पहले भी आ चुका है। और अगला क्वेश्चन है 2.10, इसमें पूछा है कि आपको कैपेसिटर दिया हुआ है और Capacitance और वोल्टेज दी हुई है, एनर्जी कितनी होगी। तो यार सिंपल फॉर्मूला है, क्या होता है फॉर्मूला, सी और वी की फॉर्म है, हाफ सी वी स्क्वायर. तो ये हमें यूज करना है, यहाँ पे सी दिया वी दिया, डायरेक्ट एनर्जी कर सकते हो, ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन टू पॉइंट ये है कि कैपेसिटर को चार्ज किया गया, उसके बाद इसे अनचार्ज के साथ अटैच किया गया। जो पहले आया था ना वो सॉल्व वाला जो कौन सा क्वेश्चन था 2.10, वैसा क्वेश्चन है ये। तो 2.10 हमारा 2014 और 15 में आया था, तो वही क्वेश्चन ये भी है। तो भाई साहब ये भी आपको बिल्कुल जो है करना है। तो ये तो हुई एनसीईआरटी की बात, सॉल्व क्वेश्चन और अनसॉल्व क्वेश्चन। अब भाई साहब सीबीएसई वाले जो है एनसीईआरटी से बाहर भी जा रहे हैं, तो उसमें हमें कौन से क्वेश्चन और ट्राई करने हैं बाहर से अगर आप करने हैं तो। तो देखिए तीन यहाँ पे कुछ क्वेश्चन है, दो तीन टाइप है, मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे बता दूँ। पहली टाइप तो ये है यहाँ पे कि अगर जो है आपकी स्फेरिकल ड्रॉप कई सारी कनेक्ट होकर एक बड़ी ड्रॉप बनाए, तो इसका पोटेंशियल अगर वी है तो इसका कितना होगा, कितना होगा। तो वी का फॉर्मूला होता है के क्यू बाई आर, तो के क्यू बाई आर होगा। अब क्यू कितना लोगे इसका और आर कितना लोगे, ये क्वेश्चन है भाई। इसका आर मान लो हमें पता है और इसका क्यू हमें पता है, तो इसका क्यू कितना लेंगे, आर कितना लेंगे। तो भाई क्यू तो डायरेक्ट आ जाएगा, मान लो ये एन ड्रॉप है, एक पे चार्ज क्यू है तो उस पर एन क्यू चार्ज हो गया सब में, तो इसका चार्ज एन क्यू हो जाएगा, एन टाइम्स क्यू। आर कैसे निकालोगे, आर हमारा कंजर्वेशन ऑफ वॉल्यूम से आएगा, वॉल्यूम जो होता है स्फीयर का four by three pi R cube, तो एक ड्रॉप का four by three pi R cube, N drop का N into four by three pi R cube, वो बराबर हो जाएगा four by three pi capital R का क्यूब का। वहां से हम रेडियस वगैरह निकाल के इसको करेंगे। तो ये क्वेश्चन जो है एनसीईआरटी में मतलब नहीं मिला मुझे, तो आपको ये प्रैक्टिस करनी है। उसके अलावा दूसरा जो है काफी इंपॉर्टेंट जो आ रहा है वो इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल में रिलेशन जो होता है minus D by D x, इस पे बेस्ड क्वेश्चन न्यूमेरिकल, ये थोड़ा मिसिंग है, यहाँ पे कम है, तो ये आपको करना है। ये जो है इनफैक्ट 2020 में भी आया है और 2022 में भी आया है। इस पे बेस्ड जो है कि अगर v हमें दे दिया, मान लो थ्री एक्स स्क्वायर या कुछ दे दिया, उसे डिफ्रेंशिएट करना, तो ये हमें करना है, ठीक है। इसमें कई बच्चे जो है पार्शियल डेरिवेटिव भी कराया गया होगा आपके ट्यूशंस में या गाइड में आपने देखा होगा। पार्शियल डेरिवेटिव पे सीबीएसई नहीं जाएगी, लेकिन जो सिंपल क्वेश्चन है उस पर जरूर जाएगी। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये हमें करना है, तो ये आपको करना है भाई साहब। उसके अलावा एक ग्राफिकल फॉर्म में भी आया है कि अगर हम ग्राफ दे दिया जाए, उससे हमें वी का ग्राफ अगर हमें दे दिया जाए और हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना हो तो कैसे हम लोग निकालेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या क्या होगी। तो भाई यहाँ पे डीवी बाई डी आर मतलब स्लोप हमें निकालना है ग्राफ का, वहां से हमें इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू हमारी आएगी। ये भी 2019 में पूछा गया है, तो ये इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेना भाई साहब, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन, सॉरी टाइप तीन हमारी जो मेरे को दिखी वो दिखी मेरे को भाई साहब ये डायइलेक्ट्रिक भरने वाली, पूरा डायइलेक्ट्रिक भर दें अगर, तो आधे की बात तो उन्होंने की है, हालांकि उससे भी कर सकते हो जो उन्होंने एनसीईआरटी ने डिस्कस किया कि थोड़ा डायइलेक्ट्रिक भर देंगे क्या होगा, ऐसा भर दोगे तो क्या होगा, या ऐसा डायइलेक्ट्रिक भर देंगे अगर सीरीज पैरेलल वाले केस में तो क्या होगा। तो ये वाले क्वेश्चन भी जो है थोड़ा मिसिंग लगे मुझे, जबकि ये आए हैं 2013 में आया है और भी आ सकता है, तो ये आपको थोड़ा प्रैक्टिस कर लेनी है।
ठीक है, उसके अलावा एक और टाइप जो मिसिंग है और काफी क्वेश्चन आ रहे हैं, चौथी टाइप अगर हम देखें तो ऐसे टाइप के क्वेश्चन की कैपेसिटर हैं काफी सारे, और इनको जो है वायर से ऐसे कनेक्ट कर दिया गया समथिंग ऐसे करके, और फिर पूछा कि Capacitance कितना होगा, बाकी चीजें कितनी होंगी। तो इस टाइप के जो क्वेश्चन है ये भी थोड़ा मुझे मिसिंग लगे, जबकि ये 2017 में दिखा रहा है यहाँ पे और 20 में दिखा रहा है कि ये आया 17 में दिल्ली में आया, 20 में ऑल इंडिया में आया, तो क्वेश्चन आ रहे हैं, तो ये आपको करने पड़ेंगे, ठीक है, ये करने पड़ेंगे, करने चाहिए हमें। एक और टाइप है पांचवी, कहोगे सर कितनी टाइप है, लास्ट है भाई, घबराना नहीं है, लास्ट हो गया है ना, इंजेक्शन लगाते हैं बच्चे को, हो गया हो गया हो गया। तो देखिए क्या है यहाँ पे, ऐसा अगर हम बैटरी कनेक्ट कर दें कैपेसिटर को, ये सी वन सी टू है, तो एक तो ये पूछेगा इसमें बताओ वोल्टेज कितनी होगी, चार्ज कितना होगा, वो सब पूछेगा। दूसरा ऐसा पूछ लेता कई बार कि अगर मैं इसमें डायलेक्ट्रिक भर दूं, सी वन में या सी टू में डायलेक्ट्रिक भर दूं, तो बताओ सी वन में कितना चार्ज होगा, सी टू में कितना होगा, वोल्टेज कितनी होंगी, वो सब पूछ सकता है। अगर सी वन में डायलेक्ट्रिक भर दूं, सी टू में कितना होगा, तो इस टाइप के क्वेश्चन भी जो है वो पूछ रहा है, तो ये हमें ढंग से करने हैं। इस टाइप के जो क्वेश्चन है, मैंने बोला था थोड़ा कॉम्प्लेक्स फॉर्म में पूछता है वो, आ, कि अगर डायलेक्ट्रिक भर दे तो क्या होगा, वो सब चीजें आपसे पूछेगा, एनर्जी कितनी होगी, चार्ज कितना होगा, तो ये सब हमें करना है। तो भाई साहब ये इस चैप्टर की कहानी हुई। I hope सब लोगों को ये पसंद आया होगा, सब लोगों को फायदा हो रहा होगा, सब लोगों को मेहनत करनी है भाई साहब, और ये सब करके जाना है, ईजी है, आ, करोगे तो हो जाएगा, कोई टफ वाली बात नहीं है, घबराने वाली बात नहीं है। इजी इजी क्वेश्चन इसमें दिए हुए हैं, पेपर में भी इजी आएगा, घबराने वाली कोई बात नहीं है। तो अब हम आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में इस सीरीज की, जिसमें हम अगला चैप्टर जो है करंट इलेक्ट्रिसिटी, उसके बारे में डिस्कस करेंगे कि वहां पे आपको कौन-कौन से क्वेश्चन न्यूमेरिकल करने हैं और एनसीईआरटी के अलावा भी कौन-कौन सी चीजें हमें करनी है। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, till then bye, take care.